हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो नेशनल फर्टिलाइज़र लिमिटेड की ओर से दोस्तों यहाँ पे recruitment की जा रही है। Non executive पोस्टों की यहाँ पे recruitment की जा रही है। ऑनलाइन यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं ये फिल किए जा रहे हैं दोस्तों। जो वेरियस यहाँ पे यूनिट्स हैं, ऑफिसेज हैं NFL के यहाँ पे, तो वहाँ के लिए यहाँ पे ये recruitment जो है ये की जा रही है Non executive लेवल की जो यहाँ पे पोस्टें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो नंगल यूनिट के लिए आप यहाँ पे देखेंगे कौन कौन सी पोस्टें हैं। जैसे जूनियर इंजीनियर है तो इसके लिए जो है अलग यहाँ पे क्वालिफिकेशन है, अलग अलग यूनिट में अलग यहाँ पे पोस्टें हैं दोस्तों, यूनिट वाइज हैं यहाँ पे। जैसे मैंने आपको बताया कि इनके पांच यहाँ पे जो यूनिट्स हैं वो यहाँ पे हैं, देख सकते हो। इसकी डिटेल भी बताई गई है। NFL has five gas based ammonia urea plants, plants हैं इनके दोस्तों, ठीक है। जैसे नंगल प्लांट है, बठिंडा यूनिट इन पंजाब है, पानीपत यूनिट है हरियाणा, ओके हरियाणा में। तो इस तरीके से यहाँ पे इन्होंने अलग अलग यूनिट्स के लिए पोस्टें निकाली हैं। और दो प्लांट्स इनके हैं यहाँ पे Vijaypur unit at district Guna में, मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग क्वालिफिकेशन है। जैसे कि दोस्तों टेंथ के बाद यहाँ पे आईटीआई यहाँ पे मांगा गया है कई पोस्टों के लिए, आईटीआई ओके, कई पोस्टों के लिए यहाँ पे ट्वेल्थ भी यहाँ यहाँ पे जो है ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन अगर आपकी है तो अप्लाई कर सकेंगे। कई पोस्टों के लिए दोस्तों यहाँ पे ग्रेजुएशन भी रिक्वायर्ड है, तीन साल का डिप्लोमा भी यहाँ पे कई पोस्टों के लिए मांगा गया है। तो आप वो देख लेना जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है और उस हिसाब से जो भी पोस्ट आपके लिए फिट बैठती है उसमें आप अप्लाई कर लीजिएगा। ऑनलाइन यहाँ पर फॉर्म्स जो हैं फिल किए जाएंगे और ऑल इंडिया लेवल की पोस्ट है दोस्तों, सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चाहे मेल हो फीमेल हो, ऑल इंडिया लेवल से सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। दो सौ रुपये की फ़ीस आपको पे करनी है अगर आप जनरल में आते हैं। अगर आप ओबीसी से आते हैं और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं तो आपको 200 प्लस जो भी बैंक का चार्जेस वगैरह लगेगा वो आपको पे करना होगा। किसी भी पोस्ट के लिए, जिस जो भी पोस्ट में आप अप्लाई करोगे उसके लिए आपको दो सौ रुपये प्लस जो भी बैंक के चार्जेस वगैरह लगेंगे वो आपको पे करने हैं। तो कई सारी पोस्ट हैं दोस्तों यहाँ पे, ot technician की पोस्ट है, इस तरीके से नर्स की भी पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। तो उस हिसाब से जो नर्स के लिए जो भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहती है, जैसे लैब टेक्नीशियन की भी पोस्ट है, एक्सरे टेक्नीशियन की भी पोस्ट है, तो इसमें आपने डिप्लोमा या डिग्री की होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये आप देख लेना दोस्तों, यहाँ पे कई सारी पोस्टें हैं, यूनिट वाइज यहाँ पे पोस्टें हैं। कई पोस्टों के लिए तीन साल का डिप्लोमा रिक्वायर्ड होता है, कई पोस्टों के लिए यहाँ पे आपकी आई साइट वगैरह भी चेक की जाती है। फार्मासिस्ट के लिए यहाँ पे जो है आपने डिग्री की होनी चाहिए या डिप्लोमा वगैरह किया होना चाहिए। तो अलग अलग पोस्टें हैं दोस्तों, उस हिसाब से आप यहाँ पे देखोगे, ठीक है। तो आप देख लेना, मैं डायरेक्ट नीचे स्क्रॉल करूँगा क्योंकि इसके इसके रिगार्डिंग में मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो जो है वो अपलोड कर लिया है दोस्तों। तो अगर कोई भी डाउट आपका है तो आप उसके जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों सैलरी यहाँ पे अच्छी खासी आपकी देखने को मिल जाती है। जो भी यहाँ पे आपकी मिनिमम बेसिक पे रहेगी ना, उसके ऊपर जो है बेसिक पे जो भी मैंने बताया है डिटेल वीडियो में वो देख लेना आप। तो मिनिमम जो बेसिक पे है उसके ऊपर कई सारे आपको अलाउंसेज वगैरह मिलते हैं, तो वो मिला के तो अच्छी खासी यहाँ पे सैलरी आपकी बन जाएगी अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो।
एज की बात करें दोस्तों तो एज यहाँ पे मिनिमम अठारह साल, मतलब कम से कम अठारह साल हो और ज़्यादा से ज़्यादा तीस साल हो अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में बिलोंग करते हो। बाकी अगर कैटेगरी में आप आते हो तो आपको रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए तीन साल का डिप्लोमा आपने किया हो या फिर बीएससी आपने किया हो, ठीक है ना, या रेगुलर किया होना चाहिए। और इसी तरीके से फिर अलग-अलग जैसे यहाँ पे ट्रेड वाइज यहाँ पे ये पोस्टें हैं। जैसे जूनियर इंजीनियर देखिए मैकेनिकल की यहाँ पे पोस्ट है तो मैकेनिकल में आपने तीन साल का डिप्लोमा किया हो। इंस्ट्रूमेंटेशन का है तो इंस्ट्रूमेंटेशन में तीन साल का डिप्लोमा। तो जिसमें भी पोस्ट निकाली गई है, जिस जिस भी ट्रेड की, उसी ट्रेड में आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे देखिए नर्स की पोस्ट है तो नर्स की पोस्ट के लिए क्या किया होना चाहिए, आपने ट्वेल्थ किया हो और साइंस में किया हो, क्योंकि नर्स की पोस्ट है दोस्तों, मेडिकल लाइन में आप जा रहे हो तो यहाँ पे ट्वेल्थ आपने साइंस में किया होना चाहिए। साथ में फुल फुल टाइम जो रेगुलर डिप्लोमा आपने किया हो जीएनएम का पचास परसेंट मार्क्स के साथ अगर जनरल में आप आते हो और एस सी एस टी में आते हो तो फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ, या फिर आपने बी एस सी किया होना चाहिए, ठीक है। या तो आपने ट्वेल्थ के बाद जीएनएम कोर्स किया हो या फिर आपने बीएससी किया हो, बीएससी नर्सिंग आपने की हो, तो आप यहाँ पे नर्स नर्स की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो यहाँ पे एज है ना दोस्तों वो सभी पोस्टों के लिए सेम रखी गई है, जनरल में अठारह से तीस, बाकी कैटेगरी में जो आते हैं उनको रिलैक्सेशन, ठीक है। अब मैं डायरेक्ट नीचे स्क्रॉल करके आपको कुछ और यहाँ पे बता देता हूँ। तो देखो यहाँ पे ot technician में ट्वेल्थ आपने फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से किया हो और साथ में एक साल का डिप्लोमा आपका होना चाहिए ऑपरेशन थिएटर में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें vacancy निकलती रहती है, अच्छा कोर्स है दोस्तों, इसको आप कर सकते हैं अगर आपने नहीं भी किया है। ऐसे ही अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप जो है इस कोर्स को कर सकते हो, क्योंकि आगे यहाँ पे पोस्टें जो है निकलती है इस ट्रेड में, ठीक है। तो अभी भी निकली हैं, अगर आपने ये कोर्स किया हुआ है ट्वेल्थ के बाद तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपकी जो एज है, उसको तीस नौ दो हज़ार चौबीस को देखा जाएगा तो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए, मतलब एज भी आपकी होनी चाहिए और आपकी क्वालिफिकेशन भी यहाँ पे कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है ना। इस डेट तक आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए, ऐसा ना हो कि अभी रिजल्ट नहीं आया है ऐसा वैसा, तो ये नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, यहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। और उसके अलावा दोस्तों कुछ और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। फीस जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया 200 प्लस जो बैंक के चार्जेस हैं, चाहे जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करोगे 200 प्लस बैंक के चार्जेस आपको देने पड़ेंगे अगर आप जनरल ईडब्ल्यूएस या फिर ओबीसी में आते हैं। बाकी जो एससी एसटी में आते हैं उनको तो किसी भी तरह की फ़ीस नहीं होती है, वैसे यहाँ पे बताया नहीं है लेकिन इन्होंने मेंशन किया है। No other mode of payment fees would be accepted. Application fees once paid will not be refunded. Candidates are therefore advised to verify the eligibility before payment. SC ST uh, are required are not required to pay. तो देखो यहाँ पे एस सी एस टी और P W D ex serviceman और जो डिपार्टमेंटल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं ना, उनको फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट आप यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकियों के लिए दो सौ प्लस जो भी एप्लीकेशन चार्जेस हैं। अब यहाँ पे देखिए ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो, वेबसाइट यहाँ पे बताई गई है W W W dot national fertilizers dot com, यहाँ पे जाना है आपको और अप्लाई करना होगा। नौ तारीख से यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जा रहे हैं और आठ ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आप ऑनलाइन मोड से फॉर्म को फिल कर सकेंगे, ठीक है।
और फिर यहाँ पे कुछ बताया गया है कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आपको अपलोड करने हैं जब आप यहाँ पे ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट करोगे। दोस्तों मैंने इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो डाल दिया है, तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। आपके लिए ही डाली है, थोड़ी सी भी कोई दिक्कत आती है तो आप डाल दीजिएगा, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये कुछ मोड्स बताए गए हैं, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग या यूपीआई आईडी के थ्रू आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। और अपने रेफरेंस के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए दोस्तों आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ोटोकॉपी रख सकते हैं डाउनलोड करके, फ़ीस रिसिप्ट अपने पास रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो एग्ज़ाम डेट है ना वो जब भी डिक्लेयर होगी तो यहाँ पे आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे और उस पर सारी चीज़ें आपको मेंशन होगी, कौन सी जगह पर आपको जाना है एग्ज़ाम देने के लिए, ओके, कब जाना है, टाइम क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें उस पर दी होगी। और जो आपके एडमिट कार्ड हैं वो एग्ज़ाम डेट, एग्ज़ाम जिस दिन भी होगा ना उससे पहले पहले ही आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे, ठीक है। तो वो आपको डाउनलोड करना है। ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम रहेगा दोस्तों, O M R answer sheet पे आपको जो है आंसर जो है देने होंगे। डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, डेढ़ सौ में से सौ क्वेश्चन तो आपके अपने ही उससे पूछे जाएंगे, जो भी आप मतलब क्वालिफिकेशन आपकी होगी। जैसे आईटीआई किया है आपने तो आईटीआई जिस भी ट्रेड से आपने किया होगा उसी ट्रेड से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे सौ। बाकी जो पचास हैं वो फिर जनरल पूछे जाएंगे, जो हर एक एग्जाम के लिए कॉमन रहता है दोस्तों सिलेबस, तो वहाँ से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे फिफ्टी। तो एक सौ पचास क्वेश्चन एक सौ पचास मार्क्स के रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये टेंटेटिव सेंटर्स बताए गए जहाँ पर जाके आपको एग्ज़ाम देना है, ठीक है। जैसे रांची झारखंड में आपको आपका एग्ज़ाम होगा, लखनऊ में, चंडीगढ़ में, रायपुर में, न्यू दिल्ली, नोएडा, बेंगलुरु, भोपाल, अहमदाबाद, हैदराबाद, चेन्नई, कोची, जयपुर, मुंबई, गुवाहाटी, कोलकाता, जम्मू और भुवनेश्वर, अमरावती, विजयवाड़ा, पटना, ग्वालियर, ऐसी जगहों पर आपका एग्ज़ाम यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। ये टेंटेटिव आगे मतलब चेंज भी हो सकता है, हो सकता है किसी जगह पे इनको मतलब कम कैंडिडेट्स होंगे तो वो उनको दूसरी जगह पे शिफ्ट कर सकते हैं, तो ये इनके राइट है, ये कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। फिलहाल आप यही देख के चलिए कि ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर्स होने वाले हैं जहाँ पर जाकर आपको ऑफलाइन एग्जाम देना है। ये ओ एम आर बेस्ड होता है दोस्तों, O M R answer sheet आपको दी जाती है जो बाद में आपको वहाँ पे ही सबमिट करानी होती है, ठीक है। I hope दोस्तों यहाँ तक आपको सारी चीज़ें जो हैं ये क्लियर हो रही होंगी। और यहाँ पे जो है जब आप एग्जामिनेशन देने के लिए जाओगे तो कोई भी आपको यहाँ पे अलाउंसेज वगैरह, ट्रैवल अलाउंसेज वगैरह नहीं मिलेंगे। तो सौ क्वेश्चन आपको अपने ही कोर्स कोर्स के रिगार्डिंग पूछे जाएंगे दोस्तों। जो बाकी पचास क्वेश्चन होंगे ये general English, quantity aptitude, reasoning and general knowledge awareness से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और सबसे अच्छी बात है यहाँ पे किसी भी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है, मतलब अगर आप किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर देते हैं तो आपके कोई भी मार्क्स जो है नहीं काटे जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है दोस्तों, these being group C non executive level की जो पोस्ट है इसके लिए कोई भी इंटरव्यू नहीं होने वाला है। और जो भी यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है वो यहाँ पे purely on the basis of जो भी मार्क्स आप ऑब्टेन करोगे O M R based test में, उसी बेसिस पर यहाँ पे आपको आपकी जो यहाँ पे सिलेक्शन है वो यहाँ पे होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों इनके पास राइट है कि ये अगर स्किल जो ट्रेड टेस्ट है वो भी यहाँ पे कंडक्ट करा सकते हैं किसी पोस्ट के लिए या फिर सभी पोस्टों के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ये इन, ये इनकी मर्ज़ी है दोस्तों, NFL की मर्ज़ी है, इनके पास राइट है, ये कंडक्ट कर सकते हैं, स्किल टेस्ट को कंडक्ट करा सकते हैं या फिर जो एग्जामिनेशन इन्होंने आ, मतलब कंडक्ट कराया है उसी बेसिस पर यहाँ पे आपको सेलेक्ट किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आपको कि अगर आपके फॉर्म वगैरह में कोई मिस्टेक वगैरह लगती है दोस्तों, तो मिस्टेक जो है यहाँ पे बताया गया है कैटेगरी वाइज कितना क्या आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, तो ये चीज़ आपको पता है दोस्तों, फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा क्योंकि मैंने पहले ही ऑलरेडी बहुत ही लंबी मतलब वीडियो जो है डाल दी है, उसमें सारी सारे पॉइंट्स मैंने कवर किए हैं, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा, चेकअप चेक कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए only Indian nationals are eligible to apply, यानी सभी candidate all over India apply कर सकते हैं, चाहे किसी भी स्टेट या यूटी से आप बिलोंग करते हो। और यहाँ पे लास्ट डेट हम यहाँ पे देख लेते हैं और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे ये देख लेते हैं कि अगर आपके फॉर्म में कोई आ, मतलब मिस्टेक लग जाती है, कोई गलती लग जाती है, तो उसको सुधार आप कब से लेकर कब तक कर सकते हैं। तो देखो दोस्तों लास्ट डेट जो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म की है वो है 8 नवंबर 2024 तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद अगर फॉर्म में कोई गलती लगती है तो 10/11 से लेकर 11/11 तक आप फॉर्म में करेक्शन दोस्तों कर सकते हैं, मतलब उसमें आ, सुधार आप कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो I hope दोस्तों कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट के, कमेंट के ज़रिए मुझे आप बता सकते हैं। ओके, और भी अगर कोई इसके रिगार्डिंग में, इन पोस्टों के रिगार्डिंग में अगर फिर भी डिटेल में अगर आपको जानना है तो मैंने पहले ही मैंने आपको बताया है कि वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दिया हुआ है। ठीक है, इसके अलावा किसी भी वीडियो के, किसी भी टॉपिक के बारे में आप यहाँ पे वीडियो चाहते हैं या किसी भी जॉब के बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो मुझे वो भी आप कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। दोस्तों आप सबका बहुत बहुत थैंक यू.